कंगना जैसे ही नाम आता है विवादों वाला चेहरा याद आ जाता है और फिर अपने स्टेटमेंट्स और हरकतों के चलते मानो ये क्वीन पूरे बॉलीवुड से पंगा लेने के मूड में है। आजकल जैसे फिल्में हिट करवाने का एक नया फॉर्मूला कुछ फिल्म मेकर के हाथ लगा है। देशभक्ति का पूरा मसाला डालो, पाकिस्तान और मुसलमानों को पूरा विलन के रूप में दिखाओ तो उन्हें लगता है जैसा इन दिनों देश में माहौल है तो उनकी फिल्म चल जाएगी। और कंगना रनौत ने भी कुछ ऐसा ही सोचकर तेजस फिल्म बना डाली। एक थी देशभक्ति वाली उरी फिल्म जिसने कम बजट फिल्म होते हुए भी शानदार प्रदर्शन किया और लोगों ने उसको पसंद भी किया क्योंकि फिल्म से लोग कहीं ना कहीं कनेक्ट कर पाए। लेकिन तेजस जैसे फिल्म एक हीरोइन को हीरो बनाने के चक्कर में सब गुड़ गोबर कर दिया। वो तो अपने सनी पाजी हैं जो अकेले पाकिस्तान जाते हैं और वहां से बीवी को छुड़ा के ले आते हैं और बेटा भी, और पाकिस्तान में ऐसा गदर मचाते हैं कि पूछो मत। लेकिन वो सनी पाजी हैं, सबके सब सनी पाजी को पसंद भी करते हैं। अब अगर कंगना ने सोचा कि वो लेडी तारा सिंह बनेगी तो कौन ही पसंद करेगा। और बस ऐसा ही कुछ हुआ। अच्छा सब्जेक्ट पर कंगना को हीरो बनाने के चक्कर में कार्टून वाले वी एफ एक्स डाल के सब कुछ गुड़ गोबर कर दिया। कहानी की बात करें तो एक हिंदुस्तानी जाबाज सैनिक को पाकिस्तान के चंगुल से बचाना है और बचाने निकलती हैं पायलट बनी तेजस यानी कंगना रनौत, जो पूरी सुपर हीरो बनी हुई हैं। जैसा कि अक्सर होता है, पूरे पाकिस्तान को लड़ भिड़ कर आखिरकार वो बचा कर ले आती है और कहानी खत्म। फिल्म की कहानी सुनने में भले ही ठीक लग रही हो, लेकिन इसे पर्दे पर ढंग से उतारने में मेकर्स नाकाम रहे हैं। इस मूवी में एक्टिंग से लेकर editing, V F x, dialogue, consistency, हर चीज की दिक्कत है। फिल्म के फर्स्ट हाफ को देखकर लग रहा है कि कंगना रनौत एक्टिंग करना भूल गई है। कहीं कहीं तो उनकी हरकतें इतनी बचकानी लगती हैं कि आप अपना माथा भी पकड़ सकते हैं। फिल्म में बहुत सी बचकानी चीजें हैं। एक कंप्यूटराइज्ड फिल्म के पीछे इंडियन एयरफोर्स के पूरे विमान छुपा दिए जा रहे हैं, जो विमान दूसरे देश के अंदर खड़े हैं और उनका रडार उन्हें नहीं पकड़ पा रहा। देश में आतंकी घुस आए हैं और हमला करने वाले हैं, लेकिन दो मिनट में उन्हें खत्म कर लिया जा रहा है। बड़ी बड़ी मुश्किलें चुटकियों में बिना खास बिल्डअप के सुलझ जा रही हैं। ये ऐसे सीक्वेंस हैं जिन्हें देखते हुए आपके दिल के धड़कनें तेज होनी चाहिए, लेकिन अफसोस ऐसा कुछ भी नहीं होता। मूवी के वी एफ एक्स की बात तो ना ही की जाए तो अच्छा है, क्योंकि ये बेहद खराब है। वी एफ एक्स देखकर आपको किसी सस्ती कार्टून मूवी की याद आ जाएगी। ये कंगना रनौत की सबसे कमजोर और खराब फिल्मों में से एक होने वाली है। कंगना ने इसमें बहुत बेहतर काम करके हमें पहले दिखाया है। यहाँ उन्हें देखकर विश्वास ही नहीं होता कि ये वही कंगना है जिन्होंने क्वीन जैसी फिल्म दी है। उनके साथ इसमें अंशुल चौहान है, उनका काम काफी अच्छा है। आशीष विद्यार्थी, वरुण मित्रा, मुश्ताक काक जैसे एक्टर्स भी इस फिल्म का हिस्सा हैं। फिल्म का फर्स्ट हाफ बिल्कुल झेलने लायक नहीं है, सेकंड हाफ उसके मुकाबले कुछ ठीक है। कुल मिलाकर तेजस काफी निराश करने वाली फिल्म है। फिर भी आप कंगना के फैन हैं तो ये मूवी देख सकते हैं, लेकिन अपन इसको पांच में से डेढ़ स्टार से ज्यादा नहीं दे सकते और उसमें से भी एक तो कंगना की एक्टिंग के और बाकी आधा फिल्म की स्पीड के।